लेट्स्पिनर को थमाई गई है अब गेंड फ्लिपर डाली फिल्डिंग यूनिट की मदद के चलते मिली एक बड़ी सफलता लुकुल साधारन बल्लेबासी अपनी विकेट नहीं गवानी है यहां इनको तो फिर जिस्ट गो बैक तो बेसिक्स फड़ा नीचे की तरफ रही है गेंड चतुराई वाली बोलिंग गेंड बास की लॉट हैं सही समझ बूच के साथ पकड़ा इस कैच को दो गेंडों पर दो विकेट चटका चुके हैं गेंड बास हैट्रिक पर हैं अपनी विकेट नहीं गवानी है यहां इनको तो फिर जिस्ट गो बैक तो बेसिक्स फड़ा बैक स्पिन पर नज़र डालिए चतुर गेंड बास फूर्ती से भागना होगा अगर जीवित रहना चाहते हैं तो बहुत करीबी मामला था विकेट मिलती तो हैट्रिक होती इस गूगली को ना पढ़ पाएंगे ना जड़ पाएंगे गूगल करना पड़ेगा खेलने के लिए गेंड पे तो मानने का प्रयास ही नहीं किया था शरीर का निशाना साधा सबलता भी मिले तिशाहिन गेंड बाजी वाइड का तौफा बल्ले बाजी टीम को बल्ले बाज के मन में है थोड़ी सी शंका फड़ा नीचे की तरफ रही है गेंड चतुराई वाली बोलिंग गेंड बाज के अब यहां तो भगने की भी जरूरत नहीं रिस पोजीशन में बदलाव बाज गेंड डाली गूबली गेंड शुरुवात तो अच्छी थी लेकिन हुआ एक अबरप एंड बढ़िया पकड़ाद कैच्छ यह बात तो तैह है कि आज गेंड बाज पैविलियन मुस्कुराते हुए जाएंगे नहीं गेंड आज पूछेगी कुछ कठन से फील्डर का बढ़िया थ्रो एक डाम्स डाम्स के उपर इस सिंगल के साथ की है पारी की शुरुवात बढ़िया जज्जमेंट टेज रनिंग बढ़िया रन बटोर आप बल्ले बाजों ने इस सिंगल के साथ की है पारी की शुरुवात पाउंडरी से थोड़ा पहले ही पड़ा टपा मिलेगा चौका इसा लगता है डाइव लगानी बढ़ेगी अगर विकेट बचानी है तो अपीज दमदार अमपायर को भी लगी असर तौफे में दे गए अपनी विकेट इनको सिर्फ अपना रोल अदा करना है कहते है न स्लो एं स्टेडी विंस दरेस फील्डर का बढ़िया थ्रो एक दमस टमस के उपर इस सिंगल के साथ की है पारी की शुरुवात करीबी मामला अपने नाखुनों को बचा के रखे ये थिलर होने वाला है फाइनल काउंटाउन के समय आया है एक थमाकिदार चौका अब यहां तो भागने की भी ज़रूरत नहीं है शुरुवात तो अच्छी थी लेकिन हुआ एक अबरप्ट एंड बढ़िया फकड़ा कैच अंते मोवर में बल्कुल साधारण बल्लेबाजी गिफ्ट में दे दी अपनी विकेट अपनी विकेट नहीं गवानी है यहां इनको तो फिर जस्ट गो बाक तो दे बेसिक्स अलका सा शुफल किया और गेंद को लेक साइड पे भेजा हाँ और ना में टाइम वेस्ट नहीं किया बढ़िया रुनिंग बेट्वीन दे विकेट्स पिक्चर पर्फेक्ट शॉप कर हदिक कंचर बेडर क्यों पलुब। स्क्वैल लेक की तरफ खेलना चाहते थे लेकिन गेंद गई है मिड्विकेट शेत्र में चीते को पीछे छोड़ दें इतनी तेज भागा ये बल्लेबास बहुत ही करीबी मुकाबला था ये थोड़ा सा अनफॉर्चनेट है कि एक टीम को हारना था एक टीम का जीतना तैट कि